एक राजा ने कैसे मकडी से जीवन में काम्याब होने की सीख ली आप सभी नों कहानी सुनी होगी और सुनाई भी होगी लेकिन एक आम और महान इंसान के बारे में कुछ लोग जानते तो हैं लेकिन उसके कामयाब होने से पहली की जिंदगी के बारे में बहुत कम जानते हैं जिसने घरीबी में जन्म लिया, अपनी पूरी जिंदगी में लगातार हार का सामना किया वो आठ चुनाब हारे, दो बार बिजनेस में फेल हुई और नर्व्स ब्रेकडाउन जैसी समस्या भी उने आए, वो बहुत बार हार मान सकते थे लेकिन उन्होंने वही रास्ता चुना जो एक विजेता चुनता है, क्योंकि वो हारे नहीं और अमेरीकी तिहास के बेहद सक्सेस्वल प्रेजिडेंट बने, जिसके बारे में अपना गजब उनके जीवन की गहराई को जानने की जितनी कोशिश कर सकता था, कि तब पता चला कि शायद आपको भी समझा जाए, विजेता वो नहीं जो हर बार जीते, बलकि वो है जो हा बार कर भी आगे बढ़े और अपने लक्षे पर नजर बनाई रखे लिंकन की तरह, जिह हम बात कर रहे हैं अबराहीम लिंकन की 1816 में उनकी फैमिली को उनहीं के घर से निकाल दिया, इसकी खातिर बच्पन से ही उन्हें भी काम करना पड़ा, 1818 में उनकी मां की मृत्तिव हो गया, 1831 में बिजनेस खत्म हो गया, 1832 में राज्ये के चुनाब में हार, 1832 में जॉब से भी हाध होया, लॉज स्कूल में उतारने में लगे, 1834 में फिर से राज्ये के चुनाब में हार, 1835 में शादी की और पहले ही साल में उनकी पतनी की मृत्य हो गई, 1836 में नर्व्स ब्रेक्डाउन हुआ और छे महीने तक बैट से भी नहीं उठे, 1838 में राज्ये सभा का स्पीकर बनने की कोशिश की और हार 1840 इलेक्टर बनने के लिए ट्राई किया और हार गए, 1843 में कॉंग्रेस के लिए ट्राई किया और फिर वही हार, 1846 कॉंग्रेस के लिए ट्राई किया और इस बार जीत मिली और वशिंग्टन जाकर अच्छा काम किया, 1848 फिर से कॉंग्रेस के लिए ट्राई किया और इस ब ही हार मिले 1856 वाइस प्रेजिडेंट के लिए नॉमिनेट किये गए लेकिन 100 से भी कम वोट मिले 1858 फिर से यूएस सीनेट के लिए खड़े हुए और हार गए और फिर आया साल 1860 और अब इतिहास रचने की बारी थी प्रेजिडेंट ओफ उनाइटेड स्टेट्स बनने की बा अब रह्यिंट का ये भी कहना है कि लगभग सारे शक्त परिशानियों का सामना कर सकते हैं लेकिन यदि आप किसी शक्त के चरितर का पता लगाना चाहते हैं तो उसे सत्ता सौनप दे और वाकई में आप भी कहोगे अब रह हिं लेंकोन का जीवन और चरितर गजब है